जब आप pregnancy प्लान कर रहे होते हैं, यदि आपकी pregnancy तीन चार महीने में नहीं रुकती है या मान लो छः महीना हो गया आपकी pregnancy नहीं रुक रही है, तो आपके डॉक्टर आपको बोलेंगे अब हम आपकी fallopian tube की जांच कराएंगे। अब fallopian tube खुली है या बंद वो जानने के लिए HSG करानी पड़ती है, यानी कि हिस्ट्रोसाल्पिंजोग्राफी। और ये बहुत ही ज़्यादा अफवाह है, बहुत ही ज़्यादा पेशेंट इससे डरते हैं कि HSG बहुत ही ज़्यादा पेनफुल है, वो तो मैं कराऊंगी ही नहीं। कभी-कभी वहाँ पर एक दो साल तक वो लोग ट्रीटमेंट लेते रहते हैं बिना ये जाने के fallopian tube खुली है या बंद। क्यों? क्योंकि सिर्फ उनको डर लग रहा था। ये बात किसी और से सुनी कि HSG बहुत ज़्यादा पेनफुल है, वो तो कभी कराना ही मत। काफ़ी सारे पेशेंट ये बोलते हैं कि मैडम आपको जो ट्रीटमेंट करनी हो आप करो, लेकिन HSG तो मैं कभी नहीं कराऊंगी। तो क्या सच में HSG पेनफुल है? और HSG यदि आप नहीं कराना चाहते तो कौन सा तो ऐसा दूसरा टेस्ट है जिससे हम जान पाते हैं कि आपकी fallopian tube खुली है बंद। दूसरा, वहाँ पे fallopian tube यदि आपकी बंद आएगी तो तुरंत आपको सर्जरी और आईवीएफ बोल देंगे। तो यहाँ पे सर्जरी और आईवीएफ उसका ऑप्शन नहीं है। सर्जरी में भी 20 या 30% केसेस में शायद वहाँ पे ट्यूब खुले, फिर सर्जरी भी आपकी हो जाएगी, पचास साठ हज़ार का खर्चा भी हो जाएगा, तुरंत आईवीएफ बोल देंगे जिसका खर्चा अभी चार से आठ लाख तक का है। तो जैसे ही ट्यूब बंद आए आप वहाँ बहुत ही ज़्यादा निराश हो जाएंगे, कब के आईवीएफ के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। होम्योपैथिक मेडिसिन यदि आप लेते हैं तो आराम से आपकी ट्यूब खुल जाती है बिना कोई सर्जरी के, और आईवीएफ की नीड भी नहीं है। मेरे यहाँ मैक्सिमम एक से तीन महीने के अंदर वहाँ पे fallopian tube खुल जाती है। तो यदि आपकी fallopian tube बंद भी आई है तो भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारी Telephonic appointment बुक करवा सकते हैं या फिर हमारे हॉस्पिटल विजिट करना चाहते हैं तो हम आनंद में है गुजरात में, आप हॉस्पिटल पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर हम आपको आज पूरा का पूरा गाइडेंस देने वाले हैं कि यदि आपकी fallopian tube बंद भी है तो क्या करेंगे हम, किस तरह से ट्रीटमेंट करेंगे, आपको कुछ होम रेमेडी बताएंगे और वहाँ पे fallopian tube बंद होने के कुछ रीजंस भी होते हैं वो भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में आखिरी तक जुड़े रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं HSG क्या है, किस तरह की प्रोसीजर है, कितना टाइम लगता है और पेन ना हो उसके लिए क्या करेंगे। तो HSG से हमें ये पता चलेगा fallopian tube बंद है या नहीं है, और बंद है तो कहाँ से बंद है। देखो हम यहाँ पर समझाते हैं आपको। ये बच्चेदानी का मुख है, यहाँ से डाई इंजेक्ट करेंगे और पेट के ऊपर से एक्सरे निकाल लेंगे। एक्सरे तो आपको पता ही है जो हमें चोट लगने पर लगती है, उस तरह से एक्सरे सिंपल प्रोसीजर है, दस ही मिनट की प्रोसीजर है। यहाँ से डाई इंजेक्ट करेंगे, वो डाई यदि आपकी fallopian tube से यहाँ से बाहर आती है, इसका मतलब है आपकी fallopian tube खुली है।
यदि आपकी डाई यहाँ से आगे ही नहीं जा रही है, यहाँ पे अटक गई, यानी कि सिर्फ आपका दिख रहा है यूट्रस, एक्सरे में आपकी ट्यूब दिख ही नहीं रही है, तो उसका क्या मतलब है, दोनों नली यहाँ से कॉर्नियल ब्लॉकेज है, आगे से ही बंद है। यदि यहाँ पर थोड़ी सी ट्यूब दिख रही है, फेंट लाइन आ रही है वहाँ पे, दूसरा यहाँ से बंद है यहाँ से, तो इसको बोलेंगे हम मिडल ब्लॉक या डिस्टल ब्लॉकेज। यहाँ से यहाँ से जितनी भी ट्यूब दिखेगी उसके अनुसार पता चलेगा कितना वहाँ पे ब्लॉकेज है। कभी कभी पूरी ट्यूब दिखेगी लेकिन यहाँ से फिम्ब्रियल एंड से वो डाई बाहर नहीं आएगी, इसका मतलब है ये फिम्ब्रिया यहाँ पे वो दोनों चिपक गए इस तरह से, तो फिम्ब्रियल ब्लॉकेज है। अब जरूरी नहीं एक ट्यूब में ऐसा दूसरी ट्यूब में, यानी कि एक कॉर्नियल ब्लॉक हो सकती है, दूसरी फिम्ब्रियल ब्लॉक हो सकती है, एक यहाँ पर डिस्टल ब्लॉक हो सकती है, दूसरी फिम्ब्रियल, इस तरह से कहीं से भी ब्लॉकेज हो सकता है। ये बात हो गई ब्लॉकेज की। दूसरा क्या एचएसजी से हमें जानने को मिलेगा, आपके अंदर हाइड्रोसाल्पिंक्स है या नहीं, हाइड्रोसाल्पिंक्स यानी कि ट्यूब में सूजन आ जाना, दोनों साथ में हो सकता है, ब्लॉकेज भी हो सकती है, हाइड्रोसाल्पिंक्स हो सकती है, दोनों साथ में हो सकती है। कभी कभी ऐसा होता है कि ट्यूब थोड़ी सी खुली है लेकिन हाइड्रोसाल्पिंक्स सूजन है। सूजन यानी कि यहाँ पर यदि आपको दिख रही है तो ये ट्यूब आप देखेंगे कि यहाँ पे वो थोड़ी सी उसका साइज जो है वो बड़ा हो गया, यानी कि यहाँ पे ये हाइड्रोसाल्पिंक्स है, फूल गई है ये। और दूसरे यहाँ पे देखेंगे कितनी पतली है, तो ये हाइड्रोसाल्पिंक्स भी हमें एचएसजी से पता चलेगा। तो कहाँ से ट्यूब बंद है और किस लेवल के एडेशंस वगैरह है वो भी हमें एचएसजी से पता चल सकता है। अब बात रही एचएसजी पेनफुल है या नहीं, तो यदि आप एनेस्थेसिया के साथ कराते हैं, एनेस्थेसिया यानी कि आपको यहाँ पर ऐसा नहीं है कि स्पाइनल एनेस्थेसिया देंगे या दो तीन चार ऑपरेशन थिएटर में ले जाना पड़ेगा, दो तीन चार घंटे का एनेस्थेसिया, ऐसा नहीं है। सिर्फ दस ही मिनट की प्रोसीजर है, तो दस मिनट के लिए शॉर्ट टर्म एनेस्थेसिया आपको दिया जाएगा। यहाँ से वो इंजेक्शन मारेंगे, आपको वहाँ पे पता भी नहीं चलेगा, दस मिनट के बाद आप खुद खड़े होकर रूम से बाहर निकलेंगे। तो एनेस्थेसिया में भी ऐसा नहीं है कि लंबी प्रोसीजर है या फिर वहाँ पे बहुत ज़्यादा डरने वाली बात है। लेकिन मेरे पास ऐसे भी केस आते हैं जो कितने सालों से प्लान करते हैं लेकिन एचएसजी नहीं कराते हैं और उसके चलते उसकी ट्रीटमेंट डिले होती है। अब ट्यूब का क्या काम है, देखो यहाँ से जो अंडा बाहर निकलेगा वो fallopian tube में जाएगा, रिलेशन के बाद हस्बैंड के स्पर्म भी fallopian tube में जाएगा और वहीं पे बच्चे का पहले छः सात दिन का विकास होगा, फिर जाके बच्चा आके यूट्रस में चिपकेगा। मान लो आपकी ट्यूब बंद है यहाँ पे, तो अंडा और स्पर्म तो मिलना ही नहीं है, तो आप कितनी भी ट्रीटमेंट करा लो, जब तक आपकी fallopian tube खुली नहीं होगी तब तक आप नेचुरल pregnancy प्लान कितनी भी करेंगे, कितनी भी दवाएं खाएंगे, रिलेशन रखेंगे, कुछ भी, सब वेस्ट। तो fallopian tube का खुला होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है यदि आप नेचुरल pregnancy चाहते हैं तो।
और रही बात अब आपका ब्लॉकेज आया तो क्या करना है, तो उसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन तो मैंने बताई, वन टू थ्री मंथ के अंदर आपकी ट्यूब खुल जाती है। उसके लिए आप हमारी Telephonic appointment बुक करवा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है, वो व्हाट्सएप नंबर पे इतना मैसेज करना है, मुझे आपकी अपॉइंटमेंट चाहिए, मेरी टीम आपको आगे गाइड कर देगी। हॉस्पिटल आना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। दूसरा, वहाँ पर दवाएँ तो लेनी है, साथ में वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग ये पूछते हैं कि ऐसा क्या डाइट है जो हमारी ट्यूब खोल दे, ऐसी कौन सी एक्सरसाइज है जो हमारी ट्यूब खोल दे। तो ऐसा कोई भी डाइट या ऐसे कोई भी एक्सरसाइज नहीं है जो ट्यूब को खोल सके। लेकिन हाँ, एक होम रेमेडी है कि आप रात में सोते समय अपनी नाभि में कैस्टर ऑयल एप्लीकेशन कीजिएगा। अब उसकी डिटेल वीडियो मेरी चैनल पे अवेलेबल है। पीरियड के पहले दिन से लेकर पंद्रह दिन तक रात में सोते समय कैस्टर ऑयल नाभि में अप्लाई करना है, थोड़ा सा मसाज करना है, फिर सो जाना है। पंद्रह दिन तक ये करना है। ज़्यादातर लोग ये भी डराते हैं कि यदि आपकी ट्यूब बंद है, एडेसन्स है, तो आपको एक्टोपिक का चांस रहेगा। हमारे इतने सालों की प्रैक्टिस में शायद एक या दो एक्टोपिक अभी तक हुई होगी, और वो भी अच्छे से दवाई नहीं लेते या सब फॉलो नहीं करते हैं। तो यदि आप वहाँ पे ट्यूब बंद है, हाइड्रोसाल्पिंग्स है, तो उसको कटवाने की ज़रूरत नहीं। हाइड्रोसाल्पिंग्स में ज़्यादातर आपको ये सलाह दी जाएगी कि ये fallopian tube हम क्लिप कर देते हैं या उसको काट देते हैं, उसके बाद आईवीएफ करेंगे, वरना आईवीएफ के चांस कम रहेंगे। तो hydrosalpinx within one to two month आपकी होम्योपैथिक मेडिसिन से क्योर हो जाएगी। यदि एक बार आपने fallopian tube काटने की गलती कर दी तो आगे कभी आप नेचुरल प्लान नहीं करते रहेंगे, मल्टीपल आईवीएफ होते रहेंगे, परेशान होंगे, पैसा इतना वेस्ट होगा। तो हाइड्रोसाल्पिंग्स या ट्यूब के लिए सर्जरी आईवीएफ में जाने की गलती ना करें, होम्योपैथिक मेडिसिन स्टार्ट कीजिए, आराम से नेचुरल pregnancy कंसीव हो जाती है। अब रीजंस बहुत सारे लोग पूछते हैं कि रीजंस क्या क्या हो सकते हैं, तो बहुत सारे रीजंस है। जैसे यदि आपको मल्टीपल टाइम इन्फेक्शन की दिक्कत हो तो आप एचएसजी पहला ही कराइए। पास्ट में टीबी की दिक्कत हो तो ट्यूब बंद होने की संभावना बढ़ जाती है। पास्ट में सर्जरी की दिक्कत हो, यानी कि कभी सर्जरी कुछ रीजन से कराई है, पास्ट में आपका सीजर हुआ था, पास्ट में आपका अबॉर्शन हुआ था, डीएनसी कराई थी, तो इन सबसे आपके fallopian tube बंद होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यदि आपको एसटीडी है तो आपके fallopian tube होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यदि वहाँ पर आपके अंदर एडिशंस डेवलप हो जाते किसी के कारण, यानी कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है, पेल्विक एंडोमेट्रियोसिस है या एंडोमेट्रियोमा चॉकलेट सिस्ट जिसको बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स सिस्ट, उसमें भी fallopian tube बंद होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। एडिनोमासिस हो तो उसमें भी fallopian tube बंद होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ऐसे कुछ ऐसी कंडीशन है जो कहीं ना कहीं आपकी ट्यूब के ऊपर भी साइड इफेक्ट करती है। यदि आपको वो कोई कंडीशन हो तो भी ट्यूब चेक कराना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरा यही कहना है कि टाइम वेस्ट ना करें। यदि आपने कुछ टाइम से प्लान किया, within three to four month वहाँ पर ट्यूब का टेस्ट कराना ज़रूरी होता है। ट्यूब बंद हो तो उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन स्टार्ट कर दीजिए, आपकी pregnancy जल्दी से कंसीव हो सकती है। तो उसके लिए सर्जरी आईवीएफ में जाने का डिसीजन नहीं लेना है। आपको कोई भी कंफ्यूजन हो, कुछ भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं या हम इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे क्यू एन भी होते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अपने जो भी फ्रेंड रिलेटिव प्लान करे उसको वीडियो सेंड करना नहीं भूलना है। हस्बैंड देख रहे तो वाइफ को शेयर कर दो, वाइफ देख रहे तो हस्बैंड, क्योंकि ये एचएसजी की मिथ बहुत ही ज़्यादा फैली हुई है, उसको हमें दूर करना है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।